Hello friends, this is Rahul, welcome to JRF DREAMERS. So friends, आज की वीडियो में हम टेस्ट 3 डिस्कस करने वाले हैं। जैसे कि आपको पता है कि हमने अपने चैनल पर 200 MCQs की सीरीज स्टार्ट कर रखी है, जिसमें मैं आपके साथ ऑलरेडी 2 टेस्ट को डिस्कस कर भी चुका हूँ। और ये टेस्ट भी मैंने आपके टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दिया था। मैंने आपको कहा था कि इसको पहले अटेम्प्ट कर लीजिए और जब मैं इसको अपलोड करूंगा वीडियो को तो अपने आंसर्स को मैच कर लेना। तो फाइनली आज मैं आपके साथ आंसर्स और उसके साथ उसकी एक्सप्लेनेशन भी शेयर करने वाला हूँ। ओके, सो चलिए टाइम को वेस्ट के बिना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने इस चैनल पर काफ़ी सारे जो वीडियोस हैं वो अपलोड कर दिए हैं, जिसमें मैंने कंप्लीट यूनिट्स की वीडियो भी डाल रखी है। होप सो आपने इन यूनिट्स को देख लिया होगा। अगर आप रिवीजन कर रहे हैं तो ये सबसे ज़्यादा आपके लिए बेस्ट रहेंगी। ओके, इसी के साथ मैंने प्रीवियस ईयर MCQ भी डाल रखे हैं ताकि आपको एक आइडिया हो जाए कि किस तरह के क्वेश्चंस आपसे एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं। ओके, अब इतना सारा कंटेंट डालने के बाद प्रैक्टिस करना सबसे मेन है। तो प्रैक्टिस करने के लिए मैं आपके लिए सीरीज लेके आया हूँ 200 MCQs की, जिसके अंदर काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट MCQs मैंने डाल रखे हैं। ओके, सो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसी के साथ टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लेना और साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको time to time important updates मिलती रहे। Okay, question number first, statements का क्वेश्चन है। हमें 2 स्टेटमेंट्स दे रखी है, स्टेटमेंट फर्स्ट और स्टेटमेंट सेकंड। तो स्टेटमेंट फर्स्ट क्या रखा है? Product development strategy refers to the modification the product in order to meet changing customer needs. तो जो प्रोडक्ट डेवलपमेंट स्ट्रेटेजी है वो हमें ये कहती है कि हमें प्रोडक्ट को मॉडिफाई करना है ताकि हम कस्टमर की जो नीड्स हैं, जो टाइम टू टाइम चेंज हो रही हैं, उसको फुलफिल कर सकें। स्टेटमेंट सेकंड कहती है marketing innovation refers to innovating the market and adapting strategies to attract customer. जो मार्केट इनोवेशन है उसका मतलब ये है कि हमें मार्केट को इनोवेट करना है and adapting strategies to attract customer. तो क्या मार्केट इनोवेशन ये कहता है? नीचे हमें ऑप्शंस दे ही रखे हैं। तो फ्रेंड्स, होप्स आपने इसको अटेम्प्ट कर लिया होगा। चलिए मूव करते हैं इसके आंसर की तरफ। So its answer is statement first is correct, कि जो प्रोडक्ट डेवलपमेंट है उसका मतलब यही होता है कि हमें प्रोडक्ट को मॉडिफाई करना है ताकि हम कस्टमर की चेंजिंग नीड्स को क्या कर सके, फुलफिल कर सके। बट मार्केट इनोवेशन का मतलब ये नहीं है कि हम मार्केट को ही इनोवेट कर देंगे। Okay, so statement first is correct and second is incorrect. चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number second, salary received by partner from the partnership firm is came under the head. तो फ्रेंड्स, ये थोड़ा सा इजी तो लग रहा है क्वेश्चन, बट ये अपने आप में कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। अब एक पार्टनर को सैलरी मिल रही है तो वो कौन से हेड के अंदर आएगी? A under the head salary, B business and profession, C house property, D none of the above. Hope so friends आपने अटेम्प्ट कर लिया होगा। चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। Its answer is business and profession. तो जो पार्टनर को सैलरी मिलती है, चाहे कोई इंटरेस्ट मिलता है, वो सारा का सारा किस में आता है? हमारा बिजनेस एंड प्रोफेशन के अंदर ही आता है। कुछ स्टूडेंट्स ने, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, कुछ स्टूडेंट्स ने इसका answer income under the head salary ही कर दिया था, जो कि क्या हो जाता है, गलत हो जाता है, क्योंकि पार्टनर एक एम्प्लॉय नहीं है, वो पार्टनर ही कहलाएगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Question number third, which of the following methods of determining promotional budget is based on the assumption that other companies have the same marketing objective and execute them rationally? तो हमें बजट्स का मेथड पूछ रखा है कि किस मेथड के थ्रू हम बजट को डिटरमाइन करेंगे, ये अजम्पशन लगाकर कि जो दूसरी कंपनीज हैं वो क्या कर रही हैं, हमारे जैसा ही उनका मार्केटिंग ऑब्जेक्टिव है और वो इसी रैशनलिटी में क्या कर रही है, काम कर रही हैं। नीचे हमें ऑप्शन दे रखे हैं, percentage of sale method, B competitive parity method, C objective task method and D affordable method. तो ये काफी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ये जो मेथड्स हैं। ओके, मैंने कंप्लीट जो वीडियोस डाल रखी है उसके अंदर इनको बारे में डिस्कस किया हुआ है। ओके, चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। So its answer is competitive parity method. तो फ्रेंड्स ये जो हमारा क्वेश्चन था वो काफी सिंपल था, क्वाइट सिंपल, ठीक है। कई बार हमें क्या होता है, क्वेश्चंस में से ही हमें हिंट मिल जाता है कि कौन सा इसका आंसर होगा। ओके, सो चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 4, in short run cost function, जो कॉस्ट फंक्शन अगर हम बात करें शॉर्ट रन के अंदर, तो उसके हमें पूछ रखे हैं उसमें क्या होता है basically. A marginal cost reaches its minimum level sooner than average cost. तो फ्रेंड्स एक चीज हमेशा याद रखना, जो एसी और एमसी का रिलेशनशिप है, one of the most important relationship, और सिलेबस में भी आकर आप देखोगे तो स्पेसिफिक हाईलाइट करके क्या रखा है कि यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, और आए भी हुए हर एक बार आता है प्रीवियस ईयर के अंदर अगर आप देखोगे तो। नेक्स्ट है marginal cost reaches its minimum level later than average cost. तो जो मार्जिनल कॉस्ट है वो जो मिनिमम लेवल पर पहुंचती है लेकिन एसी के बाद। सी क्या रखा है, MC and AC reach the minimum level at the same time, दोनों ही सेम टाइम पर मिनिमम लेवल पर रीच करती हैं। डी क्या रखा है, marginal cost doesn't reach its minimum level, कि मार्जिनल कॉस्ट तो भैया मिनिमम लेवल पे कभी पहुंचती नहीं है। ओके, काफी सिंपल है, ठीक है। तो इस बार का जो लेवल रहेगा वो ईजी टू मॉडरेट ही रहेगा, मैंने हार्ड लेवल के क्वेश्चन कम ही इसमें आपको देखने को मिलेंगे। चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। So its answer is A, that is marginal cost reaches its minimum level sooner than average cost. ठीक है, तो एवरेज कॉस्ट से पहले जो है वो कहाँ पहुंच जाती है, मिनिमम लेवल पर पहुंच जाती है। ठीक है, तो इसका जो रिलेशनशिप है अगर आप देखेंगे तो both marginal cost and average cost are derived from the total cost, दोनों ही टोटल कॉस्ट से ड्राइव करती हैं। As long as average cost decline, marginal cost decline more sharply. तो जैसे ही हमारी एवरेज कॉस्ट डिक्लाइन करना स्टार्ट करती है, मार्जिनल कॉस्ट उससे जल्दी उसको डिक्लाइन करना स्टार्ट कर जाती है। That's why marginal cost पहले मिनिमम लेवल पर पहुंच जाती है रेदर देन एसी। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 5 है, which among the following is a transaction that is entered for the very short term. तो कौन सी ट्रांजैक्शन है जो सबसे कम समय के लिए एंटर की जाती है? A hedging, B arbitrage, C speculation, D commodity trading.
Hope so friends आपने अटेम्प्ट कर लिया होगा, काफी इजी क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। Its answer is speculation, सट्टा बाजारी, जो सबसे कम समय में ट्रांजेक्ट की जाती है। मतलब अगर एक घंटे पहले मैंने कोई चीज़ खरीदी और एक घंटे बाद उसको बेच दिया तो ये काफ़ी शॉर्ट पीरियड था, तो इसको हम क्या कहेंगे, स्पेकुलेशन कहेंगे। जबकि हैजिंग की अगर हम बात करें तो ये बेसिकली क्या होता है, रिस्क को अवॉइड करने के लिए हम क्या करते हैं, हैजिंग करते हैं। ठीक है, आर्बिट्रेज क्या है, ट्रांजेक्शन बेसिकली हम कर रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 6। इसमें पूछ रखा है लिस्ट फर्स्ट और लिस्ट सेकंड दे रखी है, मैच ऑफ the following का क्वेश्चन है हमारा। लिस्ट फर्स्ट में दे रखा है income about receipts and uses of cash, थोड़ा जूम कर लेते हैं इसको। Income about receipts and uses of cash. B दे रखा है statement prepared at the end of the financial period. C दे रखा है helps to determine the efficiency of the business. D the statement which analyses the financial position between two date. तो ये बता रखे हैं जो स्टेटमेंट से किसको डिनोट कर रही हैं। लिस्ट सेकंड में ratio analysis, fund flow statements, cash flow statement, financial statement. चलिए नीचे हमें ऑप्शन दे रखे हैं, होप्स आपने अटेम्प्ट कर लिया होगा। सो इसका आंसर होगा हमारा सी। तो अगर हम बात करें information about receipts and uses of cash, जो इन्फॉर्मेशन हमें मिलती है कि हम कैश का कहाँ कहाँ यूज कर रहे हैं, वो हमें बताती है कौन सी, कैश फ्लो स्टेटमेंट। अगर हम बात करें statement prepared at the end of the financial period, तो वो हमें बताती है फाइनेंशियल स्टेटमेंट, जिसके अंदर हम बात करें बैलेंस शीट वगैरह। अगर हम बात करें help to determine the efficiency of the business, तो ये हमें बताता है रेशियो एनालिसिस, जिसमें हम बात करते हैं लिक्विडिटी रेशियो, डेप्ट इक्विटी रेशियो की बात करते हैं, तो वो हमें ये बताती है कि कितने एफिशिएंट है हमारी बिजनेस। नेक्स्ट की अगर हम बात करें the statement which analyse the financial position between two dates, तो वो हमें बताती है फंड फ्लो स्टेटमेंट्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Question number 7, dash is done to achieve maximum utilization of plant, machinery, workforce and minimize level inventory level of raw material and work in product progress. तो फ्रेंड्स पूछ रखा है क्या हमें बताता है कि जिससे हम क्या करते हैं, मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करते हैं किसकी, प्लांट की, मशीनरी की, वर्कफोर्स की, और मिनिमाइज करते हैं इन्वेंट्री ऑफ रॉ मटेरियल। तो बेसिकली अपने एसेट्स को अच्छे से यूटिलाइज करना और मिनिमाइज कर देना किस चीज को, inventory of raw material and work in progress. A product evaluation, B product scheduling, C production review, D production planning. Hope सबने अटेम्प्ट कर लिया होगा। चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। So its answer is production scheduling. तो प्रोडक्शन शेड्यूलिंग के अंदर हम क्या करते हैं, बेसिकली हम शेड्यूल बनाते हैं कि किस टाइम पर हमें कौन सी चीज रिक्वायरमेंट, किस किस चीज की रिक्वायरमेंट होगी। ठीक है, तो बेसिकली टाइम का हमारे यहाँ पर ज्यादा क्या होता है, रोल होता है। तो production scheduling is the process of arranging, controlling and minimising organising workload under the production process. It is done to achieve maximum utilization of plant, workforce and minimize inventory. तो मिनिमाइज इन्वेंट्री का मतलब यहाँ पे ये है कि अगर मान लो मेरे को पास पहले से मैं शेड्यूल बना के रखूंगा कि इस दिन इस टाइम पर मुझे इतना रॉ मटेरियल चाहिए, तो मैं ज़्यादा रॉ मटेरियल कभी भी अपनी ऑर्गेनाइजेशन में नहीं रखूंगा। ठीक है, तो इससे क्या होगा, इन्वेंट्री जो रहेगी वो हमेशा कैसी रहेगी, मेरी मिनिमम रहेगी। चलिए चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 8 है, असर्शन रीजन का क्वेश्चन है फ्रेंड्स।
असर्शन क्या रखा है, introduction refers to the process of introducing new employees to an organisation and making them familiar with the environment and culture. तो इंट्रोडक्शन का मतलब ये होता है कि एम्प्लॉयज को क्या है, इंट्रोड्यूस करवाना ऑर्गेनाइजेशन में, उसको फैमिलियर करवाना किससे, ऑर्गेनाइजेशन के एनवायरनमेंट से। रीजन कह रहा है as an employee is new to an organisation he is not familiar with the atmosphere and culture of the organisation. तो वो कहता है कि भैया जबकि एम्प्लॉय एक नया है तो उसको जो एनवायरनमेंट है ऑर्गेनाइजेशन का उससे वो इतना फैमिलियर नहीं है। ये तो बात बिल्कुल सही लग रही है, है ना। वैसे तो क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट करना है, बट स्टिल सही लग रही है बात तो कि वो फैमिलियर नहीं होगा ऑर्गेनाइजेशन से। To help him adjust to the new environment organisation uses the systematic approach. ताकि उसको फैमिलियर कराया जाए, इसलिए ऑर्गेनाइजेशन क्या करती है, एक सिस्टमेटिक अप्रोच को यूज करती है। तो आपको बताना है कौन सी स्टेटमेंट ठीक है, कौन सी गलत है और कौन सी किसको लिंक कर रही है। नीचे ऑप्शन दे रखे हैं, चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। So its answer is A in is incorrect, क्योंकि यहाँ पे इंट्रोडक्शन नहीं होता, यहाँ पे होता है इंडक्शन। ठीक है, इंडक्शन का मतलब होता है कि एक एम्प्लॉय को फैमिलियर कराना, जबकि जो रीजनिंग है वो हमारी कैसी है, करेक्ट है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 9, interactive display ads which appear on the internet besides the content on website pages or service and promotion coupons where the customer receives through the mails which can be discounted on store checkout counter is an example of। तो मैं फ्रेंड्स बेसिकली एक मार्केटिंग का एक एग्जांपल दे रखा है, एक स्टेटमेंट दे रखी है। तो ये पूछ रखा है किस चीज़ का एग्जांपल है कि एक इंटरेक्टिव डिस्प्ले है जो कि आपको internet besides the content of the website, जब आप वेबसाइट चलाते हो तो उसके साइड में कुछ एड्स आपको देखने को मिलती हैं, ठीक है, और कुछ प्रमोशन कूपन्स होते हैं जो कि आपको मेल्स के थ्रू क्या होते हैं, रिसीव होते हैं। तो बताना है कि बताइए किस तरह की ये मार्केटिंग है। A green marketing, B direct marketing, C e marketing, D digital marketing. तो फ्रेंड्स क्वेश्चन हालांकि सिंपल है बट ये कंफ्यूजिंग है काफ़ी, क्योंकि ई मार्केटिंग की बात करेंगे तो इलेक्ट्रॉनिक मार्केटिंग होता है, डिजिटल मार्केटिंग की बात करेंगे अगेन पार्ट है इलेक्ट्रॉनिक मार्केटिंग का, डायरेक्ट मार्केटिंग की बात करेंगे तो ये भी हो सकता है, ठीक है। तो आप होप सो आपने अटेम्प्ट कर लिया होगा। चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। So its answer is direct marketing. Okay, तो फ्रेंड्स it doesn't mean कि इसका आंसर ई मार्केटिंग या डायरेक्ट डिजिटल मार्केटिंग नहीं हो सकता, ठीक है, हो तो ये भी सकता है, बट स्टिल इसको हमने क्या मान रखा है, डायरेक्ट मार्केटिंग मान रखा है। तो direct marketing involves targeting potential customer through convenience face to face marketing to online selling via the internet. तो डायरेक्ट मार्केटिंग का जनरली हम मीनिंग अगर हम जानने की कोशिश करें तो जब हम एक एम्प्लॉय जो है या सेल पर्सनल जो है वो घर घर जाकर चीज़ों को बेचता है तो उसी को हम कहते हैं वो डायरेक्ट मार्केटिंग है। बट it doesn't mean अगर आपको ईमेल के थ्रू कुछ मिल रहा है, कोई मान लो आजकल के एडवर्टाइजमेंट ईमेल के थ्रू करते हैं या टेलीफोन के थ्रू करते हैं, तो वो भी पार्ट है किस चीज़ का, डायरेक्ट मार्केटिंग का। ओके, हालांकि ये ई मार्केटिंग का भी पार्ट हो सकता है, मेरे अकॉर्डिंग हो सकता है, बट इसमें डिजिटल मार्केटिंग भी हमारा, सॉरी डायरेक्ट मार्केटिंग भी बन सकता है।
ओके, आप क्या कहेंगे इसके बारे में कमेंट करके बताना। ओके, सो अगर डायरेक्ट मार्केटिंग की बात करें तो email marketing is a part of direct marketing, online marketing is a part of direct marketing, tele marketing, voice mail marketing, ये सारे पार्ट है किस चीज़ के, डायरेक्ट मार्केटिंग के। चलिए क्वेश्चन नंबर 10 है, स्टेटमेंट्स का क्वेश्चन है, स्टेटमेंट फर्स्ट और statement second. The blind area under the Johari window consist of information that is known to other but unknown to self. तो जोहारी विंडो काफी, तो उसके अंदर एक ब्लाइंड एरिया होता है जो ये बताता है कि उसके अंदर ये इंफॉर्मेशन होती है जो दूसरों को तो पता होती है बट खुद को नहीं पता होती। स्टेटमेंट सेकंड कहता है the unknown area under the Johari window consist of information that is not known to self and others, जो दूसरों को भी नहीं पता और खुद को भी नहीं पता। ठीक है, तो जोहारी विंडो के अंदर कुछ एरियाज होते हैं, जैसे कि एक ब्लाइंड एरिया हो गया, एक हमारा अननोन एरिया हो गया। तो ब्लाइंड एरिया किस चीज़ को डिनोट करता है और अननोन एरिया किस चीज़ को डिनोट करता है, आपको ये बताना है। नीचे हमारे क्या दे रखे हैं, ऑप्शन दे रखे हैं। होप सो आपने अटेम्प्ट कर लिया होगा। चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। So its answer is both statement are correct, दोनों के दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। तो अगर हम बात करें जोहारी विंडो की, तो जोहारी विंडो के अंदर क्या है, एक होता है हमारा ओपन एरिया। देखो चार तरह के एरिया हमें देखने को मिलते हैं। ओपन एरिया में इस तरह की इंफॉर्मेशन होती है, ओपन, देखो नाम से पता लग रहा है ओपन, मतलब कि सामने वाले को भी पता है और मुझे भी पता है, ये होता है ओपन एरिया। इसके बाद है हिडन एरिया। हिडन मतलब क्लोज डाउन। हिडन एरिया वो होता है जो कि हमें तो पता है, जैसे कि मान लो मेरा हिडन टैलेंट, कहते हैं ना हिडन टैलेंट, मुझे तो पता है लेकिन सामने वाले को नहीं पता, तो which is known to self but hidden from others. Third area होता है ब्लाइंड एरिया। ब्लाइंड एरिया मतलब कि मुझे दिखाई नहीं दे रहा, ठीक है, बट सामने वाले को दिखाई दे रहा है, तो ब्लाइंड is मतलब कि खुद को नहीं पता, सामने वाले को पता है, है ना। उसके बाद है अननोन एरिया। अननोन एरिया कौन सा होता है भाई? अननोन, ना मैं जानता ना तू जानता, this is the unknown area. तो याद रखना जोहारी विंडो के अंदर कितने एरियाज होते हैं, चार एरियाज हमें देखने को मिलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज लाइक जरूर कर देना, आपके लाइक से एक मोटिवेशन मिलेगा, होना तो कुछ नहीं है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 11 है, a type of national income measure in which the final value of all the goods and service produced within the geographical territory of country plus income from abroad is considered as। तो फ्रेंड्स ये नेशनल इनकम का एक कंसेप्ट है जो पूछा गया आपसे कि हम क्या कर रहे हैं, जो फाइनल वैल्यू है गुड्स एंड सर्विस की, अगर उसके अंदर आप ऐड कर देंगे किसी चीज को इनकम फ्रॉम अब्रोड को, तो उसको हम क्या कहेंगे? Gross national product, B net national product, C gross domestic product and the D net domestic product.
Hope so friends आपने अटेम्प्ट कर लिया होगा। चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। So its answer is gross national product. तो ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट की अगर हम बात करें तो नेशनल लेवल पे है, ठीक है। एक होता है जीडीपी, ठीक है, एक होता है जीएनपी। तो अगर आप जीडीपी के अंदर जो कि डिफाइन करता है value of final goods and service in the national territory, उसके अंदर अगर आप एनएफआईए को ऐड कर देंगे तो वो क्या बन जाएगा, जीएनपी बन जाएगा। सेम अगर आप डेप्रिसिएशन को माइनस कर देंगे जीएनपी में से तो वो क्या बन जाएगा, एनएनपी बन जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ कंसेप्ट्स हैं हमारे नेशनल इनकम के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, असर्शन रीजन का क्वेश्चन है friends. Small scale industries supports per capita income and resource utilization in the economy. तो जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री है वो क्या सपोर्ट करती है, पर कैपिटा इनकम को और रिसोर्स यूटिलाइजेशन को सपोर्ट करती है। रीजन दे रखा है, these units are mostly labour intensive industries which help in the creation of employment. Okay, तो फ्रेंड्स इसका जो आंसर है मैंने आपको पहले ही शो कर दिया है कि दोनों के दोनों स्टेटमेंट ठीक है। जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री है उसका काम ही बेसिकली क्या है, उससे सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट हमारे यहाँ पे जनरेट होता है, जो माइक्रो और स्मॉल स्केल होती हैं। ओके, और ये क्या होती है, जनरली लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्रीज ही होती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर डिस्कस करते हैं। Which of the following statements are incorrect? Is not incorrect. Friends एक चीज और हमेशा याद रखना, मैं हमेशा कहता हूँ आपको, जो ऊपर की लाइन दे रखी होती है उसको ध्यान से पढ़ा करें। अब देखो यहाँ पे पूछ रखा है which is the statement is not incorrect, इसका मतलब करेक्ट स्टेटमेंट आपको देखनी है। ओके, चलिए फर्स्ट स्टेटमेंट दे रखी है, lower the elasticity greater the degree of monopoly. Elasticity जितनी कम होगी उतनी ही ज्यादा मोनोपोली क्रिएट होगी। सेकंड दे रखा है price elasticity of demand is a monopolistic in a monopolistic market is large. जो प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड होता है मोनोपोलिस्टिक मार्केट में वो क्या होता है, लार्ज होती है। थर्ड दे रखा है in the monopolistic market the point at which the firm cover its fixed cost called closing down point. जहां पर जो फर्म है वो अपनी फिक्स्ड कॉस्ट को कवर कर लेती है उसको कहते हैं क्लोजिंग डाउन पॉइंट। फोर्थ है a monopolist always charge a price which is greater than marginal cost, जो कि मार्जिनल कॉस्ट से क्या है, ग्रेटर देन। ठीक है, तो मोनोपोलिस्ट हमेशा वो प्राइस चार्ज करता है which is greater than marginal cost, जो मार्जिनल कॉस्ट से क्या रहता है, ग्रेटर रहता है। नीचे हमें ऑप्शन दे रखे हैं फ्रेंड्स, आपको सिलेक्ट करना है कौन से हमारे करेक्ट है। चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। So its answer is first, second and fourth. तो ये तीनों स्टेटमेंट्स हमारी कैसी हैं, करेक्ट है, जबकि थर्ड स्टेटमेंट जो वो क्या है, हमारी रॉन्ग है। ओके, तो थर्ड स्टेटमेंट की अगर हम बात करें तो in the monopolistic market the point at which the firm covers its fixed cost is called closing point. नहीं, जहां पर फर्म अपनी वेरिएबल कॉस्ट को कवर करती है उस पॉइंट को हम क्या कहते हैं, क्लोजिंग पॉइंट। ठीक है, तो the firm at which the firm covers its variable cost is known as closing down point. If the sale is below this point firm will be at loss. तो अगर फर्म इसके नीचे भी कंटिन्यू करती है तो जनरली फर्म क्या कर रही है, लॉस फेस कर रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 14 है, Which of the following labour welfare legislative act is applicable to non seasonal factories using power and employing 10 or more persons and non power using 20 or more persons? तो कौन पूछा है कि कौन सा लेजिस्लेटिव एक्ट जो है यहाँ पर अप्लाई होगा नॉन सीजन फैक्ट्रीज में। Okay, A factories act, B employee state insurance act, C employee provident act and the D is payment of gratuity scheme act 1972। Okay, तो होप सो फ्रेंड्स आपने अटेम्प्ट कर लिया होगा। चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। So its answer is employee state insurance act 1948। तो फ्रेंड्स ये जो एक्ट है ना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप बात करें फैक्ट्रीज एक्ट, क्वेश्चन हमेशा देखने को मिलते हैं इन सब में से, कई बार मैच ऑफ the following का आ जाता है, कभी असर्शन रीजन का भी हमें देखने को मिल जाता है। तो अगर हम बात करें एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस एक्ट की, it provide medical benefits in the form of hospital treatment medicine to insured employees and family. तो जनरली जो एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस एक्ट है ये नॉन सीजनल फैक्ट्रीज में अप्लाई होता है, ठीक है। लेकिन अगर हम सिंपल फैक्ट्रीज की बात करें तो वहां पर फैक्ट्रीज एक्ट 1948 हमें देखने को मिलता है। और कंडीशन वहां पर ये रहती है कि अगर एम्प्लॉय है 10 से ज़्यादा, अगर पावर वाले में 10 से ज़्यादा और नॉन पावर वाले में 20 से ज़्यादा एम्प्लॉय हैं तो वहां पर ये एक्ट क्या होता है, एप्लीकेबल होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The inflation and unemployment specification in PESTEL analysis. तो पेस्टल बेसिकली हमारा कौन सा है, एक्सटर्नल इन्वायरमेंट को एनालाइज करने का है। Is under which of the following factor. तो कौन से फैक्टर के अंदर आता है? तो पेस्टल की अगर हम बात करें तो political, economic, social, technological, legal, तो ये सारे हमारे क्या आते हैं, इन्वायरमेंट के फैक्टर्स आते हैं। तो पूछा है कि इन्फ्लेशन और एम्प्लॉयमेंट किस में आता है, तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये ऑप्शन है सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, लीगल। चलिए देखते हैं इसका answer. So its answer is economic factors, क्योंकि हमारे इनकम की बात करें तो इनकम तो हमारे किसकी बात है, इकोनॉमी का ही बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following objective of personal selling focus to generate interest among the prospective buyers, establish conviction and convert prospects into buyers. तो कौन सा स्टेप जो है पर्सनल सेलिंग का, उसका काम ये होता है कि वो क्या करता है, इंटरेस्ट को जनरेट करता है किसके अंदर, प्रोस्पेक्टिव बायर्स के अंदर। तो पर्सनल सेलिंग का प्रोसेस हर बार एक क्वेश्चन, कई बार, हर बार तो नहीं कह सकते, लेकिन मोस्टली टाइम्स हमें इसको देखने को मिला है, most of the time personal selling के प्रोसेस में से। तो ए है इंफॉर्मेशन ऑब्जेक्टिव, बी है relationship building, C get repeat order and the D is persuasive objective. Simple सा क्वेश्चन है, होप सो अटेम्प्ट कर लिया होगा। चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। So its answer is persuasive. तो क्या कर रहे हैं बेसिकली, हम परसुएड कर रहे हैं सामने वाले को किस चीज के रिगार्डिंग, ताकि वो सामान को क्या करें, खरीदे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is needed for the foremost step of human resource planning. तो कौन सा जो है रिक्वायर्ड है ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग में? सबसे पहला स्टेप किस चीज़ का आएगा अगर आप ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग करने जा रहे हो तो? A job requirement, B work study, C human resource inventory, D recruitment and selection plan. तो ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग के रिगार्डिंग क्वेश्चन है फ्रेंड्स। होप सो आपने अटेम्प्ट कर लिया होगा। चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। So its answer is human resource inventory. तो सबसे पहले आप क्या देखेंगे, ह्यूमन रिसोर्स इन्वेंट्री को देखेंगे कि ऑलरेडी आपके पास कितना ह्यूमन रिसोर्स है, ताकि आप और ज़्यादा क्या कर सकें, हायर कर सके। उसी के बेस पर आप क्या करेंगे, हायर करेंगे। तो अगर प्रोसेस की बात करें तो सबसे पहले आप ऑब्जेक्टिव देखते हैं, HRP का ऑब्जेक्टिव क्या है। फिर आप करंट ह्यूमन रिसोर्स इन्वेंट्री को देखते हैं कि करंट में कितनी इन्वेंट्री आपके पास है। फिर वर्क स्टडी और डिमांड फोरकास्टिंग, कितनी डिमांड आ रही है उसके बेस पर आप देखेंगे। डिटरमाइन जॉब रिक्वायरमेंट, then आप रिक्रूटमेंट प्लान बनाएंगे, सिलेक्शन करेंगे, ट्रेनिंग डेवलपमेंट और अप्रेजल करेंगे। चलिए नेक्स्ट है job rotation mean shifting an employee from one job to another so that he can learn a variety of skills leading to his career growth and development. What is the other name of this term? तो जनरल जॉब रोटेशन में क्या है, हम शिफ्ट करते हैं एम्प्लॉय को एक जॉब से और दूसरी जॉब पर, किस लिए? ताकि वो नई स्किल्स को क्या कर सके, सीख सके। इस टर्म को हम क्या कहते हैं? A vestibule training, B versatility training, C role specific training, D competency training. Hope so friends आपने अटेम्प्ट कर लिया होगा। चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। So its answer is versatility training. ठीक है, versatility training. So job rotation refer to the lateral transfer of an employee from one job to the another to make him versatile. तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है, वर्सेटाइल। वर्सेटाइल मतलब डायनामिक बना देना, ताकि वो हर एक स्किल उसको आनी चाहिए। इन केस कोई एम्प्लॉय अवेलेबल नहीं है तो उसकी जगह पर भी उसको शिफ्ट करा जा सके। ठीक है, तो इसको क्या कहते हैं, वर्सेटिलिटी ट्रेनिंग। चलिए नेक्स्ट है, एक कंपनी हैज 5 प्रोडक्ट लाइन। एक कंपनी है जिसके पास 5 प्रोडक्ट लाइन्स हैं, and each line has 3 product variation, और हर एक लाइन के अंदर 3 प्रोडक्ट वेरिएशन है। Identify which of the following the correct mix length and width. तो प्रोडक्ट मिक्स की लेंथ और विड्थ बतानी है। तो बेसिकली लेंथ हमारी क्या होगी और विड्थ क्या होगी ये आपको बताना है। तो इसके रिगार्डिंग मैंने पूरा कंसेप्ट आपके साथ डिटेल में डिस्कस किया हुआ है, सेपरेट वीडियो भी डाल रखी है, आप जाकर देख सकते हैं। सो ऑप्शन है 15 3, B 5 3, C 15 5, D 5 10। Hope so friends आपने अटेम्प्ट कर लिया होगा। So its answer is 15 5। तो अगर हम बात करें प्रोडक्ट मिक्स लेंथ, तो लेंथ की बेसिकली बात करें तो प्रोडक्ट लाइन है हमारी कितनी, 1 2 3 4, और प्रोडक्ट वेरिएशन कितनी है, हर एक लाइन के अंदर 3 हमारे वेरिएशन है, तो प्रोडक्ट लेंथ होगी 15 की। और अगर हम बात करें किसकी, विड्थ की, तो विड्थ कितनी है हमारी, 5 ही हमारी प्रोडक्ट लाइन है, तो विड्थ कितनी होगी, 5 होगी। Okay, so the product mix length is the above example is equal to 15 into 3। अगर हम बात करें तो 15 हमारी क्या होगी और विड्थ कितनी होगी हमारी, total number of product line at a company sales, तो is equal to 5। तो बेसिकली विड्थ की अगर आप बात करें तो ये होती है हमारी विड्थ, ऊपर ऊपर की चौड़ाई जो हम बात करते हैं, और अगर लेंथ की बात करें तो ये होती है हमारी क्या, लेंथ। इसके अकॉर्डिंग भी आप आइडिया लगा सकते हैं। सो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Question number 20, which of the following methods of sale promotion means presenting और displaying the product so as to bring the customer attention towards the product and communicate information to them. तो सेल प्रमोशन का मेथड के बारे में पूछ रखा है, ठीक है। तो कौन सा मेथड ऐसा है जिसमें हम प्रोडक्ट्स को डिस्प्ले करते हैं और कस्टमर को अट्रैक्ट करते हैं ताकि कस्टमर खुद से उसके बारे में क्या करें, कम्युनिकेट करें और उसको हम इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करें। A loyalty card, B point of sale material, C discount coupon, D coupons. So its answer is point of sale material. तो जनरली क्या है, आप किसी भी शॉप पर जाते होगे तो आगे आपको कुछ सामान देखने को मिलते होंगे, ठीक है, जो आप खुद पूछते हो कि भैया ये क्या है, ये क्या है, ये मतलब इसका कैसे यूज़ करते हैं इन जनरल सेंस, जो आगे आगे देखने को मिलते हैं। तो this is the point of sale material. Okay, hope so friends आज के जो क्वेश्चन हैं वो आपको अच्छे लगे होंगे, ठीक है, और आपका स्कोर भी काफ़ी अच्छा रहा होगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आप NTA ugc net commerce की प्रिपरेशन कर रहे हैं। Thank you for watching.